हे फ्रेंड्स देखे आज इस कंपनी के बारे में हम बात करने वाले हैं उसका अगर मार्केट कैप देखें तो 37,900 करोड का मार्केट कैप है छोटी सी कंपनी 144 का इसका करेंट प्राइज है और हाइएस जो इसका गया है वो था इसका 162 और लो था 97 रुपे डिविडेंट इल्ड देखें कितना बढ़िया है लगवग 8.5% का तो बहुत शांदार डिविडेंट इल्ड कंपनी ने बनाया हुआ है दस की फेस वेल्यू है और देखें बुक वैल्यू 290 की है तो अपनी फेस वेल्यू से लगवग लगवग आधे पर मिल रहा है बहुत स सांदार अभी वेल्यूशन पर ये कंपनी हमें मिल रही है देखें अगर कौन जो और प्रोज की इसकी बात करें हम तो कौन देखेंगे तो कंपनी हाई लो इंट्रेस्ट कवरेज रेशियो साथी साथ ये जो लाइविल्टी है इसमें 11,532 करोड की और जो अगर इसके प्र 0.49% पर ये अपने ट्रेड कर रहा है अच्छा डिविडेंट कंपनी देती है साथी साथ डिविडेंट पे आउट है इसका 27% के लगभग लेकिन देखें ये जो 11,500 करोड है इसमें डरने वाली बात नहीं है क्योंकि ये एक PSU है और अपने सेक्टर में एकलोती कंपनी है 100 0.58% monopoly रखती है ये कंपनी देखें एक पंपनी जो है 37,000 करोड की है लेकिन अगर इसके देखिए हम रेविन्य देखें तो 75,897 करोड के तो रेविन्य है साथी साथ अगर प्रोफिट देखें तो देखिए जितनी value कंपनी की है उस से आदे से जादा तो हर साल ये प्रोफ तो EPS है बहुत बढ़िया EPS भी हमें देखने को मिलता है और साथ ही साथ अगर हम देखें इस 53 रुपए में 53 EPS है और current price कितना है 144 रुपए तो बहुत सस्ता इस समय हमें ये मिल रहा है दोस्तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप से कहना चाहूंगा कि यदि आपने ने बी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक भी किजिएगा साथ ही साथज वीडियो के description में टेलिग्राम ग्रूप का लिंक दिया हुआ है, वहां से टेलिग्राम जोइन कर लिजिए, वहां आपको सेर मार्केट की हर अपडेट मिलती रहती है, तो चलिए सुरू कर लेते हैं फिर से वीडियो अपनी, और देखिए, अगर इसकी हम कंपाउंड सेल्स ग्रोफ देखें त 73,866 करोड के रिजर्ब हैं, साथ ही साथ देखें तो करजा बहुत अखड़ा है, 6,674 करोड का, लेकिन डरने वाली बात नहीं है, क्योंकि ये जो है, ये एक फाइनेंस कंपनी है, और फाइनेंस कंपनी में ऐसे करजे होते रहते हैं, इनका बस NPA नहीं बढ़ना चाहिए, लाश्ट में अगर हम सेर होल्डिंग पैटर्न देखें तो 56% प्रमोटर्स, 17% लगबग FII, 18% DII और पबलिक के पास कुछ भी नहीं, सिर्फ और सिर्फ 9%, तो बहुत सांदार हमें इसका सेर होल्डिंग पैटर्न भी देखने को मिलता है, कंपनी का नाम देख सकते हैं, पा बैंकिंग फाइनेंशल कंपनी हैं, तो यह जो है पावर सेक्टर को अपना फाइनेंश प्रोवाइट कराती है, सातीसात इस कंपनी को जो है महारत्म का भी स्टेटस मिला हुआ है, तो बहुत बढ़िया कंपनी होने बाली है, देखिए फ्यूचर में जो है बहुत अच्छ हैं इसके वो renewal energy के लिए है transmission बगएरा के लिए 40% और साथ ही साथ ये जो है इसका जो लोन है 48% का लोन generator के लिए जाता है करें देखें इसके लोन की तो इसके पास जो है 3,20,094 करोड का लोन है जिसमें देखें 60% जो है बॉन्ट से आता है जो domestic बॉन्ट से हैं वहाँ पर 20% इसका banking से लिया हुआ है और इसने कुछ currency foreign currency है उसको गरिभी रखा हुआ है तो लोन के लिए भी जो है company ने कुछ छिपाया नहीं है सारी के सारी चीचे detail में दी हुई है अच्छी बात है क्योंकि company साफ है तो बहुत बढ़िया करके company ने सारी चीच डिकलेर की हुई है company ने देखे acquisition भी किया है और अगर हम देखें तो जो हमारा REC है उसमें 52% सोरी 53% के लगबग साड़े 52 से उपर है तो लगबग साड़े 53% का acquisition इसने किया हुआ है आधसे ज्यादा शेयर REC के इसी company के पास है तो बहुत अच्छी बात ये भी है तो देखें इसने 300 million euro के euro green bond भी इसू किये हुए है जो की 2028 तक 21 सितंबर 2028 तक ये परिपकव होंगे तो दोस्तो कुल मिलाकर company ठीक ठाक लगती है सही लगती है लेकिन फिर भी देखें investment करना नहीं करना आपके उपर बात है क्योंकि पैसा आपका है तो अपनी analysis जरूर कर लें दोस्तो वीडियो पसंद आई है तो प्लिज लाइक क अबहरत